तो अब अभी अधिया आप सब पक्रिये से हैं तेंक यू आप अम्हारी रेसिपीस को पसंद कर रहे हैं और कमेंट से बहुत पहरे पहरे कर रहे हैं जो ने वेवर्ण प्लीज पूरी वीडियो देखा करें ताके आप कोई चीज मिसना करें आज जो मैं मज़ी की रेसिपी आपसे शेयर करने जारी हूं वह है गोला कबाब अजिमियोर्ष इस कबाब को बनाने के लिए आपको जो इंग्रीटेंट्स जाहिए एंग्रीट्स का कीमा लिए हो भीटाइएं थे सबिस्से पहले इसमें जाएगा 1 वान टी स्पून जिंज गालिक पेस्ट पेस्ट और वन टी स्पून इसमें जाएगी हरी मिर्चों का पेस्ट, ग्रीन चिली पेस्ट, यह एक मीडियम साइज का अनियन था, उसको मैंने ब्राउन करके ग्राइंड कर लिया, इसमें प्याज जाएगा, वो कच्छा प्याज नी जाएगा, ऐसे ब्राउन और ग्राइंड होगा, अब इसके dry ingredient notes कर लें उसमें है 1 teaspoon salt, 1 teaspoon kutti लाल मिरच, 1 teaspoon zira भूना कुटा और धनिया भूना कुटा 1 teaspoon 1 teaspoon, 1 teaspoon इसमें जाएगी सफैद मिर्च का पाउडर, दकनी पाउडर, अब इसमें जाएगा 1 teaspoon गरम साला, इसमें 1 teaspoon दाठ चीनी का पाउडर जाएगा, जो इसके टेस्ट को जरा डिफरेंट करता है सबसे, और इसमें 1 teaspoon जाएगा जैफल जावत्री का पाउडर जो इसको अब जो जीद इसमें जाएगी वो इसका गलाने के लिए मैं यूज का रही हूँ, मैं कच्छी का पाउडर यूज का रही हूँ, वन टी स्पून, आपके पस पपीता है, कच्छा पपीता आप उसकी पेस्ट यूज कर ले, अगर आपके पस मीट अंडर आइजर है वो यू हाँजी विविवसret वीज आपक इसके अपका है, मैं इसको अची पर मिक्स पराप गोर आप वह ऐसे आधर कृबर चाहिए हमले और आपको दिखाती हो यूज तिके लापपर कैसे बनाने है, हाँजी विविवैर् जैसे के नाम से पताई के गोला कबाब अपर भीक तो इस इसको सीट के अंदर डालनें तो ये प्यारी सी शेप इसके बन देगी आजी देखें आप इस तरह के कबाब बना लेंगे छोटे-छोटे से आप इस स्टेश पर चाहें तो इसको फ्रीज भी कर सकते हैं पर आप चाहें तो अब बाद में इसको बार्बीक्यू कर लें एक चम्माच तेल टालके आप पैन में इसको फ्राइ कर लें जिस तरह आपका गिल चलता है उसको इस तरह बनाए और एंज्वाय करें मैं आपको इसकी फ्राइं के बाद इसकी फाइनल लुप इखाते हूं और इसमाई करें हाल जुगर थैंक्यू आपने हमारी पूरी वीडियो देखी और इसको पसंद किया प्लीज इस रेसिपी को ट्राइ की जिएगा और दाद दूसूल करेंगे इंशाला प्लीस राइन के प्लीज प्लीज आपने खाइन परिय लुच ओड्सप्राइं के विवाखी धियू द fareक्यों दनो Itu